और चलिए इस विस्तार से विश्लेषण के लिए मैं राजीव का रुख कर रही हूँ। राजीव, क्या लग रहा है ये, हालाँकि नीतीश कुमार काफी हल्के में बहुत भारी बात वो कह जाते हैं, ये उनका पुराना अंदाज है। इस बार भी ये बहुत बयान बेशक हल्के अंदाज में कहा, लेकिन बयान बहुत भारी है। पहले एमके स्टालिन और अब नीतीश कुमार, क्यों क्यों कहा जा रहा है राजीव ऐसा? क्या वाकई 2023 में कुछ बड़ा होने वाला है? आम चुनाव तय समय से पहले हो जाएँगे, और अगर ऐसा नहीं है तो क्या ये विपक्ष का दाव है? समझाइए राजीव।
देखिए पूजा, पूर्ण बहुमत वाली नरेंद्र मोदी की सरकार समय से पहले चुनाव क्यों कराएगी और ये चर्चा क्यों चल रही है, ये जानना जरूरी है। दरअसल क्या है कि पिछले लोकसभा चुनाव अगर आप चार, नौ, चौदह, उन्नीस की बात देखें तो चुनाव आयोग जो जो अधिकारी या मास्टर ट्रेनर जो होते हैं उनकी जो ट्रेनिंग कराता रहा है पिछले लोकसभा चुनाव से पहले, इस बार वो ट्रेनिंग थोड़ी पहले शुरू हुई है। हालाँकि इसकी वजह वो नहीं है, चुनाव आयोग समय समय पर ट्रेनिंग कराता है, इस वक्त भी वो ट्रेनिंग चल रही है। तो राज्य सरकार के कर्मचारी अधिकारी उसमें जाते हैं, तो ये एक बात ये चर्चा चल चुकी, राज्यों के प्रशासन शासन को पता है। तो ये जब पता चला लोगों को कि इस बार ट्रेनिंग थोड़ा पहले हो रही है, तब ये अंदाज़ा लोगों ने लगाना शुरू कर दिया कि कहीं इसकी वजह से ये चुनाव जल्दी होने की तैयारी तो नहीं की जा रही है मतदान कर्मियों को या इलेक्शन की ट्रेनिंग, जबकि ऐसी कोई बात इलेक्शन कमीशन के सूत्रों के मुताबिक ऐसा कुछ नहीं है, वो समय समय पर ट्रेनिंग कराते रहते हैं।
हम्म
लेकिन ये चर्चा शुरू यहाँ से हुई। राजनीतिक तौर पर अगर आप देखें तो जो अभी हाल के विधानसभा चुनाव आए हैं और जो जो बीजेपी के सूत्र बताते हैं कि जो वो उनका सर्वे आता है राजस्थान का, मध्य प्रदेश का और छत्तीसगढ़ का, जो चुनाव नवंबर में होने हैं, तो उन चुनाव का बहुत उत्साहजनक सर्वे बीजेपी की तरफ से नहीं आता है, आ, का नहीं आता है, ये सूत्रों के मुताबिक है। और इन तीन राज्यों में भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस की टक्कर होनी है और इस टक्कर में अगर ये एक सियासी अंदाजा ये लगाया जाता है कि जब इतनी मजबूत स्थिति में नहीं है तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि इन्हीं तीनों राज्यों को जीतने के लिए और आ, अपना आ, तीन राज्यों के बाद आ, इसकी आ, अगर बीजेपी की स्थिति ठीक नहीं रहती है तो उसका असर 2024 के लोकसभा चुनाव पर न पड़े, इसलिए भी लोग ये कयास लगा रहे हैं कहीं इन्हीं तीनों और तेलंगाना चारों राज्यों के साथ ही लोकसभा के चुनाव तो नहीं हो जाएँगे। ये जो तर्क मैं बता रहा हूँ, ये अर्ली चुनाव या जल्द चुनाव के लिए जो खाका गणित लोग बैठा रहे हैं दिमाग में राजनीतिक पंडित, वो ये दो बातें हैं।
ठीक है,
लेकिन इसके उलट दो बातें ये है कि 2004 में, 2003 में इन्हीं राज्यों में, इन तीनों राज्यों में मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान, इन तीनों राज्यों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई थी। तब स्वर्गीय प्रमोद महाजन ने ही आ, ये आ, राय देकर अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी जी को, इन दोनों नेताओं को राय देकर उन्होंने समय पूर्व चुनाव करा दिया कि ये बल्ले बल्ले इंडिया शाइनिंग है, तीन तीन राज्यों में 10 साल से मध्य प्रदेश की सरकार कांग्रेस को हटाने में हम कामयाब हुए और बहुत ज़्यादा सीटें मध्य प्रदेश में मिली थी।
और राजस्थान में, मतलब इन तीनों स्टेट्स में बहुत अच्छी सीटों से भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव जीता था और उसी फेर में 2004 का लोकसभा चुनाव पहले करा दिया गया, जिसका खामियाजा भारतीय जनता पार्टी को भुगतना पड़ा था, क्योंकि वो उस वक्त ये माना जा रहा था कि अटल जी के नेतृत्व के सामने विपक्ष में कोई नेता है नहीं, अभी नई नई जीत मिली है, तो इसलिए चुनाव जल्दी करा देना ही फ़ायदेमंद सौदा साबित होगा। ठीक यही बात 2019 में भी कही जा रही थी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो सक, हो सकता है पहले चुनाव करा दें और, और ठीक उसी तरह के कयास 2024 में भी लगाए जा रहे हैं। आप याद रखिए कि 2018 का जब इन्हीं तीन राज्यों के विधानसभा के चुनाव के नतीजे आए तो राजस्थान में कांग्रेस जीती, मध्य प्रदेश में कांग्रेस जीती, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस जीती। तो उस हिसाब से तो जो मैंडेट आना चाहिए था 19 के लिए, और इन तीनों राज्यों में पलट करके जब लोकसभा में भारतीय जनता पार्टी ने सुपड़ा साफ कर दिया कांग्रेस पार्टी का, तो छत्तीसगढ़ को छोड़ के मध्य प्रदेश और राजस्थान में, तो ये कयास लगाए जा रहे हैं। जबकि मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि जिस मजबूत स्थिति में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, उससे इन तीन राज्यों के चुनाव, लोकसभा चुनाव पर कितना असर डालेंगे मुझे नहीं लगता। ले आ, एक तर्क और ये दिया जा रहा है कि चूंकि विपक्षी एकता की मीटिंग हो रही है, चूंकि विपक्ष को बहुत ज़्यादा मौका न मिले एकता का और सीटों के बंटवारे का और गठबंधन का, इसलिए भी ये चुनाव पहले कराया जा सकता है। ये विपक्ष की तरफ से आ, आ, बातें कही जा रही हैं ताकि लोगों में के दिमाग में ये बात जाए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी या बीजेपी मनोवैज्ञानिक दबाव में है। ये सब आ, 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 दिमाग के खेल हैं पूजा। कुल मिलाकर के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इतनी मजबूत स्थिति में है, इतनी मजबूत लोकसभा के सदस्यों की संख्या उनके पास है कि मुझे कोई कारण नहीं लगता कि समय से पहले वो कोई चुनाव कराएंगे।